हाई फ्रेंड, आज वीडियो में बात करने वाले हैं एशिया टी टेन पुर्तगाल का आज का जो मैच नंबर सैंतीस होगा, जो खेले जाने वाला है GOR vs LSG के बीच में शुरू होगा। मैच का टाइम रहने वाला है आज चार बज के तीस मिनट में शुरू होगा। वेदर की बात करें तो यहाँ पर मौसम थोड़ा ख़राब हो सकता है। बाकी अपडेट मैं टॉस से पहले आपको टेलीग्राम पर दे दूंगा। बाकी वेन्यू देखें, सेम ग्राउंड पर मैच है। पिच रिपोर्ट की बात करें, आर्टिफिशियल विकेट है, एवरेज इसको सौ से एक सौ बीस के बीच में रहने वाला है। वेन्यू रिकॉर्ड देख ले तो टोटल यहाँ पर अब तक पैंतीस मैच कंप्लीट हुए हैं। ग्यारह मैच जीता बैटिंग टीम ने नौ मैच में चेंज हुए हैं और पंद्रह मैच ना यहाँ पर नोट रिजल्ट रहे हैं। तो बात कर ले सबसे पहले GOR के टीम की। तो टीम की बात करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर से जाकर सब्सक्राइब कर लेना है और टेलीग्राम चैनल को जरूर से जाकर ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि वहाँ पर ही आपको अपडेट फाइनल टीम और playing 11 मिलने वाले हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक एक तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा जहाँ कमेंट करते हो वहाँ पर ऊपर ही ऊपर आपको पिन के ऊपर मिल जाएगा। तो जैसे हमारे अकाउंट पर क्लिक आप टेलीग्राम चैनल पहुँच जाओगे, वहाँ ज्वाइन ऑप्शन पर क्लिक आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना है। बात कर ले GOR की टीम की। लास्ट पाँच मैच के लिए टीम तीन मैच विन के, एक मैच हारी, लास्ट मैच नॉट रिजल्ट रहा है। लास्ट मैच विनिंग की थी शेर अली ने, सुमन गिरी ने। शेर अली की बात करें तो अट्ठाईस सोलह नौ बैटिंग बाईस तीन विकेट और एक सौ तीन रन है। यहाँ पर ना GOR टीम का देखो तो यहाँ पर इनका फर्स्ट मैच होगा दो बज के तीस मिनट पे, तो उसके बाद में होगा सेकंड मैच है यहाँ पर ये दो बज के चार मिनट पे। तो यहाँ पर ना उस मैच में जो भी चेंजेस होगा, जो खिलाड़ी कुछ कहता है उसके हिसाब से ही मेरी फाइनल टीम ये रहने वाली है। बात कर लें यहाँ से शेर अली की, तो देख सकते हो इनका रिकॉर्ड काफ़ी बेहतरीन है। एक मैच में इन्होंने बॉलिंग भी की, तीन विकेट निकाला है। अच्छा ऑप्शन है, वीसी कर सकते हो या कैप्टन कर सकते हो। सुमेर गिरी सोलह तीन विकेट चार दो विकेट तीन जीरो विकेट नौ बैटिंग एक विकेट है, एक रन है। यहाँ पर पहले दो मैचों में इन्होंने बॉलिंग की, कंफर्म दो दो ओवर डाले और पांच विकेट निकाल चुके हैं। बट उसके बाद में तीनों मैचों में ना इनका रिकॉर्ड बिल्कुल ख़राब रहा है। फारूक अहमद चौदह पचास तेईस जीरो विकेट सोलह रन। यहाँ पर ये एक ही मैच ऐसा गया जिसमें इन्होंने अच्छा नहीं किया, बाकी चारों मैचों में बेहतरीन पारी खेली है। हरदीप सिंह पंद्रह एक विकेट एक रन जीरो विकेट चालीस not out चार विकेट दस जीरो विकेट छः जीरो विकेट है। यहाँ पर ये पहले और ना तीसरे मैच में अच्छे पॉइंट दे पाए हैं, बाकी चारों में तीनों मैचों में बिल्कुल फ्लॉप रहे हैं। बात कर ले यहाँ से अब्सार आलम की, दो विकेट एक विकेट है। यहाँ पर ये पहले और तीसरे मैच में अच्छे पॉइंट दिए हैं इन्होंने। बाकी आ जाते हैं गुरबेज सिंह की तरफ, बीस जीरो विकेट जीरो विकेट दो विकेट तेईस एक विकेट एक रन है। यहाँ पर तीसरे और चौथे मैच में इन्होंने अच्छे पॉइंट दिए हैं आपको। बैटिंग प्लस बॉलिंग से अच्छा ऑप्शन है। लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं मिली थी, अगर बॉलिंग मिलती तो कंफर्म विकेट निकाल के जाता। यहाँ से आते हैं अब्दुस अब्दुल समद की बात कर लें, चौदह जीरो विकेट चौदह not out zero wicket है। बैटिंग अच्छी है, बॉलिंग भी की पर विकेट नहीं मिले थे। सुशील कुमार तीन जीरो विकेट एक विकेट नौ बैटिंग है। दो हज़ार तेईस में टी टेन के ग्यारह मैच खेले, एक सौ छियासी रन बनाए, सात विकेट इन्होंने निकाले हैं। बात कर लें मधुकर थापा की, एक विकेट, दो wicket, no batting no batting है। यहाँ पर इन्होंने ना बॉलिंग की कंफर्म पहले दो मैचों में विकेट निकाले हैं, बट लास्ट के मैच में दोनों में इन्होंने बॉलिंग नहीं मिली। बात कर लें अहमद उल्लाह की, जीरो विकेट, तीन विकेट, एक wicket, no batting no batting है। यहाँ पर ये ना सेकंड और थर्ड मैच में विकेट निकाल पाए हैं, बाकी लास्ट दोनों मैचों में बॉलिंग नहीं मिली। अगर बॉलिंग मिलती है तो कंफर्म विकेट निकाल के जाता। तो मैं तभी बोलता हूँ कि टी टेन में कुछ भी हो सकता है, क्योंकि टी टेन पूरा फिक्स है। तो मैं तभी बोलता हूँ टी टेन में आपको ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना है, हो सके तो ग्राउंडली खेलना है, स्मॉली आपको नहीं खेलना है। मंजीत सिंह, यहाँ पर इनका रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा नहीं है। बात कर ले बेंच में से, बेंच में से जो भी खेले आपको जानकारी टेलीग्राम चैनल पर ही देखने को मिल जाएगी। स्टार्टिंग ऑर्डर देख लें, स्टार्टिंग को डालना चाहिए यहाँ से एच सिंह, जी सिंह। डेथ को डालना चाहिए यहाँ से एस कुमार, एम थापा, ए उल्लाह। जो डेथ में बॉलिंग करेगा ना वो हमेशा आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। बात करें दूसरी टीम LSG की, लास्ट छः मैच के लिए टीम चार मैच हारी, बाकी पहले दो मैच विन किए हैं। लास्ट मैच विन की थी अमनदीप सिंह ने और हार्दिक पटेल ने। अमनदीप सिंह की बात करें उनतीस जीरो विकेट, नब्बे not out, चौवन पैंतालीस एक विकेट, आठ जीरो विकेट और जीरो विकेट है। यहाँ पर ये पहले चार मैच में ना अच्छे पॉइंट दे पाया था, बट लास्ट के दोनों मैचों में ना इनका रिकॉर्ड बिल्कुल खराब रहा है। हार्दिक पटेल की बात कर लें चौबीस पचास जीरो चौवालीस तेरह और चौरानवे रन है। यहाँ पर देख सकते हो पहले यहाँ पर एक मैच में इनका जीरो रिकॉर्ड था, बाकी पूरे पांचों मैचों में ना बेहतरीन पारी खेली है। अच्छा मौका है आपके लिए, वीसी कर सकते हो। जीवन गिरी दस जीरो विकेट, जीरो विकेट, सोलह रन, जीरो विकेट, एक विकेट और एक विकेट है। पहले तीन मैचों में बॉलिंग की पर विकेट इन्हें नहीं मिला था, बट लास्ट के दोनों मैचों में एक एक विकेट ये निकाल के आ रहे हैं। जसवंत सिंह चौदह जीरो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट और जीरो विकेट है। पहले और लास्ट मैच में इन्हें बॉलिंग मिली पर विकेट नहीं मिला, बाकी चार मैच हुए थे ना बीच वाले, कंफर्म विकेट निकाले हैं, सात विकेट ये निकाल चुका है, तो अच्छा ऑप्शन है, टीम में जरूर रखूंगा। Raunak Patel no batting, no batting, no batting, आठ रन है। टी टेन के ग्यारह ग्यारह मैच खेले, आठ रन, जीरो विकेट है। हरदीप सिंह एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, जीरो विकेट और जीरो विकेट है। पहले वो तीसरे मैच में विकेट इन्होंने निकाले, बाकी चार मैचों में बिल्कुल खराब रिकॉर्ड रहा। गिरिधर मंजूनाथ एक विकेट और बिल्कुल खराब रिकॉर्ड। अनुपम कुमार, यहाँ पर इनका भी रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा नहीं है, पूरे मैचों में नो बैटिंग रहे। रुतुल भाई चौधरी की बात कर लें, सत्रह दो wicket, zero wicket, zero wicket, दस जीरो विकेट, जीरो विकेट और एक विकेट है। पहले और लास्ट मैच में ना इन्हें बॉलिंग मिली और विकेट निकाले, बाकी चार मैच हुए थे ना बीच वाले, बॉलिंग इन्हें कंफर्म मिली पर विकेट इन्हें एक भी नहीं मिला। बोखियार करण की बात कर लें, खराब रिकॉर्ड। नीवान नीरव गब्बानी की बात करें तो रिकॉर्ड इनका भी देख सकते हो, तीन मैच में ना नो बैटिंग रही, टी टेन के छः मैच के लिए पाँच विकेट निकाले, आठ ओवर डाल के, पर अब तक इन्हें बॉलिंग नहीं मिली। बात कर लें यहाँ से बेंच में से, तो बेंच में से काफ़ी बड़ा स्कोर अगर इनमें से कोई खेलेगा उनकी जानकारी आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पर ही देखने को मिल जाएगी। स्टार्टिंग और डेथिंग देख लें, स्टार्टिंग को डाला जाएंगे यहाँ से जय सिंह जी गिरी, डेथ को डाला जाएगा यहाँ से एच सिंह आर चौधरी जी गिरी। जो डेथ में बॉलिंग करेगा ना वो हमेशा आपके लिए मंडन रहने वाले हैं। तो यहाँ पर वीडियो का एनालिसिस वाला पार्ट चुका है कंप्लीट। चलते अपनी डेमो टीम की तरफ। डेमो टीम की तरफ जाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर से जाके सब्सक्राइब कर लेना है। और टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी हो जाता है क्योंकि वहाँ पर ही आपको आफ्टर टॉस फाइनल टीम और playing 11 मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर हम ज़्यादा टाइम नहीं लेते, चलते अपने डेमो टीम की तरफ। तो यहाँ पर डेमो टीम अपने करने वाला हूँ विकेट कीपर सेक्शन से एच पटेल एस अली को, बैटिंग सेक्शन से एफ अहमद एस गिरी जे गिरी को। यहाँ से करने वाला हूँ ऑलराउंडर सेक्शन से ए सिंह एच सिंह जे सिंह को, बॉलिंग सेक्शन से ओ ए उल्ला आर चौधरी और जी सिंह को कैप्टन करूँगा। यहाँ से ए सिंह वाइस कैप्टन करूँगा एच सिंह को। बट ये मेरी फाइनल टीम ना बिल्कुल नहीं है, ये सिर्फ मेरी डेमो टीम है। फाइनल टीम में बैटिंग ऑर्डर आने के बाद में ही दे पाऊंगा। अगर आपको वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो ना तो वीडियो को लाइक और प्यारा सा कमेंट जैसे सपोर्ट आप हमारे चैनल बनाए रखेंगे फ्रेंड। धन्यवाद आपका हमारी वीडियो देखने के लिए।